Kanya rashi 2023 March का महीना किस प्रकार व्यतीत होगा, तो आइए जानते हैं कन्या राशि वाले जातकों के लिए महीना किस प्रकार व्यतीत होता नजर आता है। तो पहले ही मैं अपने सारे दर्शकों को ये बता देना चाहती हूँ कि हम जो भी राशिफल लेते हैं वो चंद्र राशि के हिसाब से लेते हैं। दैट इज आपकी जन्म पत्रिका के हिसाब से जो आपकी राशि होती है हम उसे मान्यता देते हैं, उसी के हिसाब से प्रेडिक्शन करते हैं। सन साइंस के प्रेडिक्शन के हिसाब से इसको कंफ्यूज मत कीजिएगा, ये सारे आपके हॉरोस्कोप वाली राशि चंद्र राशि के प्रेडिक्शन है, ठीक है। तो आइए जानते हैं कन्या राशि वालों का क्या फलित निकल कर आता है। कन्या राशि वाले जातकों के लिए हम देखते हैं कि बहुत थक गए हैं, मेहनत कर करके, सब कुछ कर करके, सारे एफर्ट्स ले लेके बहुत टायर्ड हो गए हैं, बहुत थक गए हैं और अब मन ही नहीं कर रहा है कि अब आगे भी और कोई मेहनत करें या कुछ करें। अगर चीज़ें फैमिली लाइफ में थोड़ी सी खराब थी, उन्हें ठीक करने की कोशिश करी है पर वो नहीं हो रही, तो अब लग रहा है अब I don't want to do anything, give up attitude आ गया है। क्यों? क्योंकि बहुत ज़्यादा ट्राई कर चुके हैं। थोड़ा सा और संयम बना के रखिए, कुछ और थोड़े दिन की बात है और आप देखेंगे चीज़ें ठीक हो जाएंगी। गिव अप मत कीजिए। अगर आप गिव अप कर देंगे अब, if you give up now, तो जो एक उम्मीद अब नज़र आ रही है कि चीज़ें आपके जीवन में ठीक हो सकती हैं आगे, वो फिर से चली जाएगी। चाहे वो वर्क एरिया हो, वर्क एरिया में प्रेशर बहुत ज़्यादा है जिसकी वजह से आप टेंस्ड रहते हैं, स्ट्रेस्ड रहते हैं। और मैरिड अनमैरिड कपल्स जो रिलेशनशिप है उसके बीच में भी थोड़ी बहुत कभी-कभी अनबन चलती है, कभी ठीक चलता है कभी नहीं चलता। लेकिन वस्तुतः मैं आप सभी को बताना चाहती हूँ कि सभी के साथ यही हो रहा होता है। ऐसा कोई कपल नहीं है जो पूर्ण रूप से पूरा ही आह्लादित हो या पूरा ही दुखी हो, मिक्स्ड ही चलता है सबके बीच में। तो ऐसा नहीं सोचना कि सिर्फ आपके साथ ये सब कुछ हो रहा है। गिव अप एटीट्यूड को गिव अप करना है। गिव अप किसको करना है? गिव अप एटीट्यूड को। इस गिव अप एटीट्यूड की वजह से ही आपके रिश्तों में खटास आ सकती है, आपकी प्रोफेशनल लाइफ भी इफेक्ट हो सकती है। आपका बॉस आपको कुछ कह सकता है, बिजनेस में कोई आपको कुछ कह सकता है कि इतनी अपॉर्चुनिटीज आ रही हैं and you don't want to do anything, आप कुछ करना नहीं चाहते हैं। तो आपको थोड़ा सा सतर्क रहना है, अपने आप को होश में रखना है, थकान को साइड में रख के कार्य करते जाना है, ठीक है। थोड़ा सा स्ट्रांग हो जाना है और इसके लिए ऊर्जा के देव महादेव की शरण में जाइए और महादेव के सामने रामायण रोज पढ़िए। रामायण नहीं पढ़ सकते हैं तो राम जी का कोई भजन ही गा दीजिए या कोई स्तोत्र पढ़ लीजिए। श्री राम राम रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्त्र नाम तत्तुल्यम राम नाम वरानने। सहस्त्र नामों के तुल्य है राम नाम, राम जी का नाम ही ले लीजिए। तो ये सारी चीजें करने से आप देखेंगे कि धीरे-धीरे आपके अंदर थोड़ा-थोड़ा परिवर्तन आना शुरू हो गया। महादेव की कृपा से आपकी जो ऊर्जा सुस्त पड़ गई थी वो जागृत होनी शुरू हो गई। प्राणायाम करें, उससे आप देखेंगे आपके जीवन में थोड़ा चेंज है। लथार्जिक भी फील करेंगे, आपका मन करेगा कि बस पड़े ही रहे, तो ये सब मत करें, इससे आपके सारे एरियाज में फर्क पड़ेगा, फ्रेंडशिप्स में भी, हस्बैंड वाइफ रिलेशनशिप्स पे भी, आपके जॉब पे भी, करियर पे भी, हेल्थ पे भी सुस्त हो जाएंगे, बीपी लो सा हो जाएगा, सुस्त हो जाएंगे। तो ऐसा योग बना है, कृपया इसको अपने पुरुषार्थ से टाल लें। और जैसा कि मैंने आपको बताया, राम नाम का जप करें, रामायण पढ़ सकते हैं, ठीक है। जो भी आपको प्रभु जिस भी रूप में सुंदर लगते हैं, सुहाते हैं, उस रूप में आप उनकी स्तुति करें, वो स्तोत्र ही सुन लें उन कानों में लगा करके, ठीक है। और इस तरीके से इस महीने को जो नेगेटिव हो रहा है उसे पॉजिटिव कर लें। अगर खाली लेटना है, पड़े ही रहना है, तो ऐसे मत पड़े रहिए, कोई स्तोत्र ही सुन लीजिए, कुछ तो ऊर्जा का विकास अंदर होगा। तो ओवरऑल अगर देखें तो ये महीना ऐसा नहीं है कि कोई बहुत बुरा है, लेकिन आपका मन ही नहीं कर रहा है कुछ करने का, तो वो आप खुद ही अपने आप को होश में ला सकते हैं। आपको मैंने पहले ही प्रिडिक्शन बता दी है, तो अपने आप को होश में आप स्वयं ला सकते हैं प्रभु की आराधना करके, और स्वयं ये सोच के कि नहीं, मुझे ऐसे लेथार्जिक नहीं होना है और गिव अप एटीट्यूड नहीं रखना है। स्टूडेंट्स के लिए भी खासकर मैं कहना चाहती हूँ, मुझे पता है कि अगर मैं नहीं पढ़ूंगा तो नंबर अच्छे नहीं आएंगे, अगर मैं ये नहीं करूँगी तो मेरे को परेशानी हो सकती है एग्जाम्स में, लेकिन फिर भी नहीं करना चाहते, तो वो नहीं करना है बेटा। प्लीज़ बैठिए, खड़े होइए, अच्छे से बुक्स को खोलिए, रिविजन कीजिए। It's very important, very very important to do efforts. Efforts सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है इस जीवन में, एफर्ट करना, ठीक है। तो अपने पूरे एफर्ट्स दीजिए, प्रभु आपके साथ हैं, आप हर एक क्षेत्र में आप सभी विजयी हो, यही मंगल कामना है मेरी। आइए अब हम जानते हैं आपके लकी कलर के बारे में, तो वो निसंदेह रूप से निकल कर आ रहा है लाइम कलर और ब्राउन। तो आप ये कर सकते हैं कि नींबू के पेड़ पे जो पत्ते होते हैं ना, वो पत्ते भी प्रभु को चढ़ा सकते हैं, ठीक है। न तो आप एक काम ये कर सकते हैं, बिल्व पत्र चढ़ा दें शिवलिंग पे, इससे बेस्ट कुछ नहीं होगा। इस महीने आप रोज एक बिल्व पत्र, बेल पत्ता भोलेनाथ को चढ़ाएं, राम जी का नाम तीनों पत्तों पे लिख दे, राम राम राम, और चढ़ा दे भोलेनाथ को, ठीक है। राम जी का स्तोत्र पढ़ें, शिवलिंग को अर्पित करें और अपनी जीवनचर्या को शुरू करें। देखिए आपका दिन कितना सुंदर व्यतीत होना शुरू हो जाएगा, पूरा महीना उज्जवल हो जाएगा और ये सारी थकान और गिव अप एटीट्यूड भी आपका चला जाएगा। तो आशा है महीना आपका प्रभु की आराधना करके, अपने आप को सतर्क रखते हुए, गिव अप एटीट्यूड को ही गिव अप करते हुए बहुत सुंदर व्यतीत हो। धन्यवाद।